इसी बीचर रूक कर लेते हैं इंक और बड़ी खबर की ओर, रजदानी भुपाल से ही चोड़ीकों ये बड़ी खबर सामने आ रही द्याज़र भी गुपाल की सड़कों पर अब लाल बसे दौड़ेंगी आज से भुपाल गी सड़कों पर अब आज थे भुपाल लेगे लाल बसों के 6 दिन से पहिये थमे थे लेकिन अब आज से लाल बसे दोड़ेंगी जिसके कारण शहर में हर रोज 40,000 यात्री परिशान हो रहे थे लेकिन अब यात्रियों को परिशान नहीं होना पड़ेगा चुकि लाल बसों के पहिये जो थमे हुए थे वो आज से चलने के आवा गमन के लिए यात्रियों की सुविथा के लिए भी बहुत महदवपूर्ण लाल बसे माने जाती हैं से में 6 दिनों से लाल बसों के पहिये थमे थे लेकिन अब आज एक बार फरसे लाल बस भुपाल की सड़कों पर दोड़ेंगी परिशानी हो रही थी दस रूटों पर ये दोड़ने वाली बसे हैं टिकेट कलेक्शन को लेकर लगतार विवाज चलना आ था बीसी इल भी जो है बेठा की सर्ना था और तबाव अधिकारी हैं उनके साथ इनका जो है समझ में नहीं बन पाना था लेकिन एक बेठाच के बा विवाज से था वो अब कही न कहीं सुलचता हुआ दिखाई दे रहा थी बिल्कुल याने की विवाज सुलचने के बाद अब एक बार फिर से लाल बसे भुपाल की सड़कों पर दोड़ती नजर आएंगी यात्रियों के लिए एक वाकई बेहदी सुख़द ये खबर है ब बास तौर पर जो यात्रियों हैं उन्हें काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था लेकिन अब लाल बस एक बार फिर से भुपाल की सड़कों पर दोड़ती नजर दोड़ती ने